से पहले आप लोग अपने गोल्स को दो पार्ट में डिवाइड करो। सब लोग ध्यान से सुनिएगा, टाइम टेबल बनाने से पहले अपने गोल्स को आप दो पार्ट में डिवाइड करो। पहला शॉर्ट टर्म गोल, दूसरा लॉन्ग टर्म गोल। अब आप इसको ध्यान से सुनिएगा, मतलब टाइम टेबल बनाने से पहले आपको आपके माइंड में गोल तो क्लियर होना चाहिए कि आपको लाइफ में करना क्या है। लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म गोल का मतलब समझा देता हूं। शॉर्ट टर्म गोल का मतलब है मंथली, वीकली और डे वाइज गोल, इनको शॉर्ट टर्म गोल कहते हैं। Monthly goal, weekly goal and day wise goal, इनको हम लोग क्या कहते हैं? शॉर्ट टर्म गोल। और लॉन्ग टर्म गोल होता है वन ईयर गोल, कि मेरा एक्चुअली टारगेट क्या है, मुझे NEET में रैंक बनाना है, मुझे बोर्ड में टॉप करना है, मुझे जेई में रैंक बनाना है, ये हमारे लॉन्ग टर्म गोल होते हैं। तो पहले तो अपना गोल डिसाइड करो कि आपका गोल क्या है, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म डिसाइड कर लिया, बस उसके बाद आप टाइम टेबल बनाने के लिए बैठो। जब मैंने आपको कहा कि आपको शॉर्ट टर्म गोल भी बनाना है, मंथली, वीकली, है ना, उसका मतलब समझा देता हूं। मंथली शॉर्ट टर्म गोल कैसे बनेगा, एक सब्जेक्ट उठाओ, सोचो कि इस मंथ में मुझे ये चैप्टर खत्म करने हैं, ये मंथली गोल होते हैं, इसको शॉर्ट टर्म गोल कहते हैं। फिजिक्स में मैं दो चैप्टर तीन चैप्टर खत्म कर लूंगा इस मंथ में, chemistry में चार चैप्टर खत्म कर लूंगा इस मंथ में, बायो में मैं पांच चैप्टर खत्म कर लूंगा इस मंथ में। इस तरह से आपका मंथली गोल होना चाहिए जो कि शॉर्ट शॉर्ट टर्म गोल होता है। वीकली गोल कैसे बनता है, इस चैप्टर को मुझे इस वीक में ये सारे टॉपिक खत्म करने हैं, वीकली गोल। और डे वाइज गोल कैसे होता है, मुझे एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करनी है और जितना मुझे पढ़ाया जा रहा है ऑनलाइन पाठशाला में मुझे उसका रिवीजन करना है। ये शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म गोल बनाने आप सीखो क्योंकि वो बहुत ज्यादा काम आएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, टाइम टेबल कभी भी जो पेज पे लिखा है वो जनरलाइज होना चाहिए, जनरलाइज, और उस पर हर दिन उस पर वेरिएबली आप लोगों को काम करना रहता है। अब आपको समझाता हूं मैं शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म गोल का फायदा क्या होता है, तो आप लोग ध्यान से सुनिएगा। जब भी आप टाइम टेबल बनाते हैं, देखो उसमें से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे, अभी देखो 900 के करीब बच्चे देख रहे हैं, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो स्कूल जाते होंगे, जो मुझे अभी सुन रहे हैं, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो रिपीटर होंगे, जो अगले साल पेपर देने वाले लेकिन स्कूल नहीं जाते। तो मैं आप सबको कहता हूं कि आपके रूटीन में सबसे पहले आप लोग time table, time table last में मैं आप लोगों के लिए बना के लाया, मैं आपको बता देता हूं ये टाइम टेबल है जिसको आपको नोट डाउन करना है, लेकिन उससे पहले कुछ चीजें मैं आपको क्लियर कर देता हूं। ये जनरल टाइम टेबल मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूं, लेकिन कुछ जनरल चीजें जो आप लोगों से डिस्कस करता हूं, आपके टाइम टेबल में एटलीस्ट तीन चीजें तो होनी ही चाहिए। पहला, आपका स्लीपिंग टाइम। बहुत सारे बच्चे टारगेट के चक्कर में स्लीप को इग्नोर कर देते हैं। टाइम टेबल मैं लास्ट में बताऊंगा। पहला स्लीपिंग टाइम, आपको अच्छे से सोना है। मैं तीन चीजें बताता हूं, उसको एक्सप्लेन करता हूं। पहला है आपका स्लीपिंग टाइम, कम से कम छह घंटे का नींद आपको लेना है, और शॉर्ट नैप्स होती हैं वो भी आपको दिन में लेनी होती हैं। एक स्टडी के थ्रू साइंस ने भी प्रूव किया है, जब तक आप अच्छी नींद नहीं लोगे आपका माइंड फ्रेश नहीं होगा, आपके माइंड की कैपेबिलिटी बढ़ेगी नहीं। हजार बच्चे इस वक्त देख रहे हैं, आप लोग सब ध्यान से सुनिएगा, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं सबसे पहले आप लोगों को ध्यान रखना है कि स्लीप को इग्नोर नहीं करना, आप लोगों को छह घंटे का नींद कम से कम लेना है। लेकिन इसका मतलब ये कभी नहीं है कि सर ने बोला है स्लीप इग्नोर नहीं करनी, सारा दिन सो रहे हैं। सारा दिन सोने से या ऐसी लंबी स्लीप लेने से, बहुत सारे लोग होते हैं बहुत शाणे होते हैं, सर ने बोला है सोना है रात को दस बजे से सुबह उठ रहे हैं भाई साहब सात बजे, वो स्लीप सही नहीं है। छह घंटा, छह घंटा स्लीप रात का आपको मैं बताऊंगा, इस टाइम टेबल में मैं लिख के लाया हूं, आपको मैं नोट डाउन करवाऊंगा। सो आपको स्लीप को इग्नोर नहीं करना है, लेकिन अति हर चीज की खराब होती है, ज्यादा सोना भी नहीं है, पहली चीज तो ये हो गया। लेकिन स्लीप आपकी छह घंटे की कम से कम होनी चाहिए, उसको इग्नोर नहीं करना, ये आप लोग प्रॉमिस करोगे, पहली चीज तो सबको समझ में आता है। और साइंटिफिकली प्रूव है, जब तक आप अच्छे से सोओगे नहीं आपके माइंड की कैपेबिलिटी बढ़ेगी नहीं, पहला चीज। दूसरा चीज, दूसरी चीज है स्ट्रेस बूस्टर।
आप अपने टाइम टेबल में स्ट्रेस बूस्टर नहीं डालते, इसीलिए आप लोगों को नींद आने लगती है और फाइनली स्ट्रेस होने लगता है, पढ़ाई में मन नहीं लगता। स्ट्रेस बूस्टर का मतलब क्या है? स्ट्रेस बूस्टर देखिए, अपने स्ट्रेस को कैसे कम कर सकते हो। अब अपने स्ट्रेस को बहुत तरीके से, अपने मम्मी पापा से बात करो, अपने छोटे भाई बहन, अपने बड़े भैया से, अपने बड़ी बहन के साथ आप खेलो, थोड़ा सा प्ले करो, क्रिकेट खेलने चले जाओ, थोड़ा सा वॉकिंग करके आओ, सोशल मीडिया में थोड़े से सोशल मीडिया में एक्टिव रहो। ये स्ट्रेस बूस्टर में आता है। बहुत लोग सोचते हैं सोशल मीडिया लोग दूर करने को बोलते हैं। मैं आपसे कहता हूं आप इतने दूर मत हो, आधे घंटे देखो दिन दुनिया में क्या चल रहा है। स्पेशली वो बच्चे जो एम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हजार, एक हजार, अभी ग्यारह सौ बच्चे देख रहे हैं जो एम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो हमेशा न्यूज़पेपर पढ़ा करो, न्यूज़पेपर पढ़ो, सोशल मीडिया में एक्टिव रहो, क्या हो रहा है। अभी देखो जम्मू कश्मीर वाला हुआ था, तो ये सारे सीन आपको कैसे पता लगे जब सोशली आप लोग एक्टिव रहोगे। न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते तो फेसबुक पे आपको बहुत सारी खबरें मिल जाती हैं। सो इसलिए वहां पर एक्टिव होना जरूरी है। तो आप आधा घंटा इसको बूस्ट, इसको स्ट्रेस बूस्टर कहते हैं। स्ट्रेस ये बेसिकली क्या करेगा, स्ट्रेस को रिलीज करेगा। समझ में आता है? Buster, I am so sorry, it's stress buster, stress booster नहीं, stress buster, I am saying stress booster. <laughs> Stress booster तो पहले से ही आपके साथ, आप लोग इतनी पढ़ाई कर रहे हो। स्ट्रेस बस्टर मतलब आपको स्ट्रेस को कम करना है, तो उसका तरीका क्या है, आप थोड़ा थोड़ा सोशल मीडिया इस्तेमाल क्या करो, देखा करो कि कौन क्या कर रहा है, थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए, लेकिन उसकी एडिक्शन नहीं होनी चाहिए। सब लोग ध्यान रखो, मोबाइल का मिसयूज नहीं करना है। आधे घंटे से ज्यादा आपको सोशल मीडिया पे एक्टिव नहीं रहना। आधे घंटे भी इसलिए रहना कि आपके दोस्त किस तरह से तैयारी कर रहे हैं, समझिए इस चीज को, ये आपको जानने की जरूरत है। तो आप लोगों को सेकंड जो अपने टाइम टेबल में किसी चीज का आपको डालना है तो वो स्ट्रेस बस्टर, स्ट्रेस को कैसे हम बस्ट करें, स्ट्रेस को कैसे हम खत्म करें, आता है सबको समझ में। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है स्लॉट वाइज स्टडी करना। कैसे स्टडी करना? स्लॉट वाइज स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे स्टडी करना? स्लॉट वाइज स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट है। छोटे छोटे स्लॉट में स्टडी करो, आता है समझ में। जैसे मैं जिम जाता हूं, जिम वाला क्या कहता है, थोड़े थोड़े में खाओ, हर दो घंटे में थोड़ा खाओ, हर दो घंटे में थोड़ा खाओ। तो मैं आपसे कहता हूं आपको स्टडी भी स्लॉट्स में करनी चाहिए, जिसका टाइम टेबल अभी मैं बना के लाया हूं, मैं आपसे शेयर करूंगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिसको आपको ध्यान रखना है। तो तीन चीजों को इग्नोर बिल्कुल नहीं करना। लास्ट में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि बेसिकली आप लोगों को टाइम टेबल अभी लिखना है, मैं लिखवाऊंगा, आप लोगों को लिखना है, उसको फॉलो करना है। सबको समझ में आता है? बहुत बढ़िया बात है। फाइनली गाइज एक और इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूंगा, उसके बाद मैं आपको आप, जो टाइम टेबल मैं लेके आया हूं वो आपसे शेयर करूंगा। लास्ट क्या है, देखिए मैंने अभी कहा आपसे आपको स्लॉट वाइज स्टडी करनी है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना, जैसे टाइम टेबल बनाने लगे तो ऐसा सोचते हैं दस से बारह मैं फिजिक्स पढ़ूंगा, बारह से लेकर दो बजे तक chemistry पढ़ूंगा, दो से लेके और चार बजे तक मैं मैथ्स पढ़ूंगा, बायो पढ़ूंगा। ऐसा सीरियस प्रोग्राम बना लेते हैं। अपने माइंड को जब आप इतना अनबिलीवेबल, एक ऐसी चीज जो पूरी नहीं हो सकती, जरा समझिए, एक ऐसी चीज जो कि पूरी नहीं हो सकती, अगर ऐसा टारगेट आप बना के दोगे, एक ऐसा टारगेट जो कि पूरा नहीं हो सकता, अगर आपने वो बना के दे दिया तो आपका माइंड उसको फॉलो नहीं करेगा। इसलिए आप लोगों को ध्यान रखना है, सब लोग ध्यान से सुनिए, ऐसा टारगेट अपने माइंड को मत दो जो इनिशियली पूरा नहीं कर सके, इसको थोड़े थोड़े आदत बनाने दो। इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि स्लॉट्स में स्टडी किया करो, छह घंटे का लगातार स्टडी कोई नहीं कर सकता। अनबिलीवेबल टाइम टेबल मत दो अपने आप को, कोई फायदा नहीं है उसका। सबको समझ में आता है? सो आप लोग, अब मैं आपको टाइम टेबल लिखवाऊंगा, ध्यान से सुनो, उसके बाद मैं आप लोगों के क्वेरीज लूंगा जिसको आपको क्या करना है, मैं आपको आंसर दूंगा, आपको सवाल चैट सेक्शन में पूछना है और मैं यहां से देख पाऊंगा। सबको समझ में आता है? और एक और बात, मैंने बहुत बार देखा लोग ऐसा टाइम टेबल बना लेते हैं, इंग्लिश ये, हिंदी ये, वो काम नहीं करते। आपको सब्जेक्ट के साथ साथ हर रात को बैठ के उस टाइम टेबल में क्या टॉपिक कवर करोगे वो भी लिखना होता है। सबको समझ में आ गया टाइम टेबल का मतलब क्या है? अब मैं यहां पर जो सबसे बढ़िया टाइम टेबल है, कम से कम एक टॉपर से मैं बात कर चुका हूं और एक टॉपर का मैं इंटरव्यू देख चुका हूं, उसके बाद मैं ये टाइम टेबल आपके लिए बना के लाया हूं। आप सब लोग अभी 1200 बच्चे देख रहे हैं, सब लोग अभी कॉपी पेन ले लो और इसको नोट डाउन करो। अभी के अभी कॉपी पेन ले लो और इसको नोट डाउन करो। लेकिन मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, we are working very hard for you just because of your success. मैं आपसे कहता हूं, आप इसको नोट डाउन करने से पहले मैं आपसे दिल से एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि प्लीज आपको अगर ये सारे एफर्ट हमारे अच्छे लग रहे हो, हमारे टेक्निकल टीम के, हम जो कर रहे हैं आपके लिए, तो प्लीज आप एक लाइक का बटन जरूर दबाओ यार। मैं आपको सच में कह रहा हूं, ये लाइक का बटन हमें इतना बूस्ट करता है, हम लोग सोचते हैं हम आपके लिए जितनी मेहनत करें, जितनी इंफॉर्मेशन दे सकें उतना हम आपको दें, लेकिन आप लोगों का ये एक लाइक का बटन सीधे हमारे दिल को टच करता है और हम सोचते हैं आप बच्चों के लिए जितना कर सके उतना करें। लेकिन आप लोग, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, लाइक करो, इन वीडियोस को उन बच्चों तक लेके जाओ, सब्सक्राइब करो, क्योंकि ये सारी चीज हमको बहुत ज्यादा मेहनत करने को कहती है कि इन बच्चों के लिए जितना करो उतना कम है। और आप लोग जानते हो पिछले डेढ़ साल से we are working very hard for you. पिछले बैच।